हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का CHAMPIONSOFGA यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ कोशिका यानी कि सेल के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आज कुल हम 48 बहुविकल्पी प्रश्नों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो और ये सारे के सारे क्वेश्चन जो एक कोशिका यानी कि सेल से संबंधित है। तो ये विज्ञान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और ये वर्ग एक, दो एवं तीन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप प्लीज़ इस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा और जो इस चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि रोज़ के नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और इस पूरे वीडियो की लिंक की Pdf file भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, जहां पर जाकर के आप इस Pdf file को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स आज का ये वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, सेल यानी कि कोशिका नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? तो कोशिका का जो नाम है वो सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने दिया था। ओके, सो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा रॉबर्ट हुक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सी रचना जंतु कोशिका को वनस्पति कोशिका से विभेदित करती है? तो जंतु कोशिका और वनस्पति कोशिका में आपसे यहाँ पर अंतर पूछा गया है, तो ये है एक्चुअली सेंट्रियोल। ओके, तो सेंट्रियोल जो है ये जंतु कोशिका को वनस्पति कोशिका से विभेदित करती है यानी कि अलग करती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य संपादित नहीं होता है? तो अगर कोशिका में राइबोसोम्स एब्सेंट है तो प्रोटीन संश्लेषण नहीं होगा। ओके, यानी कि राइबोसोम्स जो होता है वो प्रोटीन संश्लेषण के लिए जिम्मेदार होता है। तो अगर कोशिका में राइबोसोम्स नहीं होगा, एब्सेंट होगा, तो प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर चार, यदि माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कार्य नहीं होगा? तो कोशिका में भोजन का ऑक्सीकरण नहीं होगा। तो यहाँ से स्पष्ट होता है कि माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो ऑक्सीकरण का कार्य करता है। ओके, यानी कि कोशिका के अंदर अगर ऑक्सीकरण का अगर कोई कार्य करता है तो वो है माइटोकॉन्ड्रिया। और माइटोकॉन्ड्रिया को हम ऊर्जा का पावर हाउस यानी कि कोशिका का पावर हाउस भी कहते हैं। ठीक है, तो अगर कोशिका के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया कार्य नहीं करेगा तो भोजन का ऑक्सीकरण नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, कोशिका का ऊर्जा गृह यानी कि पावर हाउस किसे कहा था, कहा जाता है? तो ये मैंने बता दिया आपको, माइटोकॉन्ड्रिया को बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सबसे बड़ा कोशिकांग है? तो सबसे बड़ा कोशिकांग जो है वो है प्लास्टिड। ओके, अगला प्रश्न है, कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? तो मैंने अभी आपको बताया कि प्रोटीन का जो संश्लेषण है वो राइबोसोम्स के द्वारा होता है, तो ये होता है राइबोसोम के अंदर। अगला क्वेश्चन है, पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण क्या कहलाता है? तो जो एक्चुअली जो प्लांट सेल होती है, पादप कोशिका का जो सबसे बाहरी आवरण है उसको हम कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा, कोशिका को एक निश्चित रूप कौन प्रदान करता है? तो कोशिका को एक जो निश्चित रूप है वो कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल प्रदान करती है। कोशिका भित्ति से कोशिका को एक निश्चित आकार प्राप्त हो जाता है।
अगला क्वेश्चन है, कोशिका द्रव्य में उपस्थित महीन शाखित झिल्लीदार और अनियमित नलिकाओं का घना जाल क्या कहलाता है? तो एक्चुअली इसको हम बोलते हैं अंतःप्रद्रव्यी जालिका। इसको इंग्लिश में ई आर यानी कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के नाम से भी जाना जाता है। और ये कोशिका का जो द्रव्य होता है, जिसको हम कोशिका द्रव्य बोलते हैं, उसमें महीन शाखित झिल्लेदार और अनियमित नलिकाओं का घना जाल होता है। अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन निर्माण की का सक्रिय स्थल कौन सा है? तो अगेन प्रोटीन निर्माण का जो सक्रिय स्थल है उसको हम राइबोसोम कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर बारह, कौन सा कोशिकांग केवल पादप कोशिकाओं में पाया जाता है? तो कोशिका भित्ति, लवक यानी कि प्लास्टिड्स, रिक्तिका यानी कि वैक्यूल्स, ये सारी चीजें उपयुक्त तो सभी जो है वो एक पादप कोशिका में पाई जाती है। और कोशिका भित्ति, लवक और रिक्तिकाएं जो है ये जंतु कोशिकाओं में नहीं पाई जाती, केवल पादप कोशिका में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, कोशिकी श्वसन का सक्रिय स्थल कौन सा है? तो मैंने आपको बता दिया कि कोशिका के अंदर जो श्वसन का कार्य है वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर संपन्न होता है। अगला क्वेश्चन है, अवर्णी लवक यानी कि जिसको हम ल्यूकोप्लास्ट बोलते हैं, ये एक्चुअली कहाँ पाए जाते हैं? तो अवर्णी लवक मुख्यतः पाए जाते हैं जड़ों की कोशिकाओं में। एक्चुअली फ्रेंड्स, अवर्णी लवक जो है वो ऐसी जगह पाया जाएगा पौधों में जहाँ पर प्रकाश नहीं पहुंच पाता है। तो जहाँ पर प्रकाश नहीं पहुंच पाता है वहाँ पर अवर्णी लवक जो है वो ल्यूकोप्लास्ट कार्य करता है, और जहाँ पर प्रकाश पहुंच पाता है वहाँ पर हम जो है क्लोरोफिल का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो अवर्णी लवक जो है वो ऐसी जगह पर पाया जाएगा जहाँ पर प्रकाश नहीं पहुंच पाता है, तो जड़ों की कोशिकाओं में जो अवर्णी लवक मुख्यतः पाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग प्रदान कौन करता है? तो फूल और बीज के ऊपर पर्याप्त प्रकाश रहता है, तो यहाँ पर जो आकर्षक रंग उनको प्रदान करता है ये करता है क्रोमोप्लास्ट। अगला क्वेश्चन है, पत्तियों को हरा रंग कौन प्रदान करता है? तो पत्तियों को हरा रंग प्रदान करेगा क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन और काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं? तो कोशिका की जो आत्महत्या की थैली है वो हम लाइसोसोम को कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, लाइसोसोम में पाए जाने वाला वह एंजाइम बताओ जिनमें जीवद्रव्य को घुला देने या नष्ट कर देने की क्षमता होती है, उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको हम एक्चुअली कहते हैं हाइड्रोलाइटिक एंजाइम। अगला क्वेश्चन है, 80% से अधिक सेल यानी कि कोशिका में पाया जाने वाला पदार्थ कौन सा है? तो अधिकतर जो सेल होती है यानी कि जो कोशिकाएं होती है उसका अधिकांश भाग जल यानी कि वाटर का बना होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने यह मूल अवधारणा प्रस्तुत की थी कि सभी जीव कोशिकाओं के बने होते हैं? यानी कि कोशिका सिद्धांत की अगर हम बात करें तो किसने दिया था? तो वो दो वैज्ञानिकों ने दिया था, एक शिल्डेन और एक स्वान। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा सेकंड एंड फोर यानी कि ऑप्शन नंबर डी। इन दोनों ने, शिल्डेन और स्वान ने सबसे पहले कोशिका सिद्धांत की खोज की थी और बताया था कि सभी जीव जो है किसी न किसी कोशिकाओं से बने होते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका यानी कि जंतु कोशिका में अंतर किया जा सकता है? तो ये एक्चुअली किया जा सकता है कोशिका भित्ति के द्वारा। कोशिका भित्ति एक ऐसी चीज है जिसके द्वारा पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर किया जा सकता है। ठीक है, और मैं आपको बता दूं कि कोशिका भित्ति जो है ये पादप कोशिका में पाई जाती है, जबकि जंतु कोशिका यानी कि पशु कोशिका जो होती है उसमें कोशिका भित्ति का अभाव होता है। अगला क्वेश्चन है गोल्जी का यानी कि जो गोल्जी बॉडी है उसका प्रमुख कार्य क्या है? तो फ्रेंड्स गोल्जी बॉडी जो होती है यानी कि गोल्जी काय जो होती है उसका प्रमुख कार्य स्रावी यानी कि स्रावण यानी कि ये व्यर्थ पदार्थों को कोशिका से बाहर करने का कार्य जो है वो गोल्जी बॉडी करती है, ठीक है। और ये थैलेनुमा आकृति की होती है और बेलनाकार आकृति की होती है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? और डीएनए, यहाँ पे डीएनए की बात आई है तो मैं आपको बता दूं डीएनए का नाम होता है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। तो कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? तो ये है सेंट्रियोल। तो सेंट्रियोल में डीएनए पाया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा, कौन सा कोशिकांग प्रोटीन संश्लेषण में प्रमुख भूमिका निभाता है? तो प्रोटीन संश्लेषण में प्रमुख भूमिका निभाता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और राइबोसोम्स। ओके, सो इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन है, प्रोग्रेड सेल डेथ का कोशिकी एवं आणविक नियंत्रण क्या कहलाता है? तो प्रोग्राम्ड सेल डेथ का जो कोशिकी एवं आणविक नियंत्रण है वो एजिंग कहलाता है, ठीक है। ये थे हमारा क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 26 है आपका, कौन सा अंगक प्रायः जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता है? तो मैंने आपको बताया है लवक यानी कि प्लास्टिड जो है ये जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है, जबकि ये पादप कोशिका में पाया जाता है। आप अच्छे से इसको लिख लीजिएगा कि कौन से अंग जंतु कोशिका में पाए जाते हैं और कौन से नहीं पाए जाते हैं, यानी कि जंतु कोशिका और पादप कोशिका से एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आता है। अगला क्वेश्चन है, लाइसोसोम्स क्या कार्य करते हैं? तो लाइसोसोम्स का जो कार्य है वो है अंतःकोशिकीय पाचन, यानी कि कोशिका के अंदर जैविक पदार्थों का पाचन जो लाइसोसोम्स ही करता है। कोशिका भित्ति सेल वॉल क्या होती है? तो ये एक्चुअली सेमी परमिएबल में होती है, यानी कि पारगम्य होती है, ठीक है। इसको हम सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन तो नहीं बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे पारगम्य। ओके, तो कोशिका भित्ति जो होती है वो पारगम्य यानी कि परमिएबल होती है। अगला क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन क्या कहलाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया की जो भीतरी संरचना होती है, जो यानी कि जो भीतरी वलन होता है उसको हम क्रिस्टी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? तो फ्रेंड्स यीस्ट में, कवक में और हरे शैवालों में माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, जबकि ये जीवाणुओं में नहीं पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, जीवद्रव्य यानी कि प्रोटोप्लाज्म शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? तो इसका प्रयोग जीवद्रव्य प्रोटोप्लाज्म का जो उपयोग है वो सबसे पहले पुरकिंजे ने किया था। अगला क्वेश्चन है, जीवद्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह किसका कथन है? ये एक्चुअली हक्सले ने कहा था। अगला क्वेश्चन है, डीएनए के द्विहेलिक्स यानी कि जो डीएनए की डबल हेलिक्स संरचना है उसको पहली बार किसने प्रस्तावित किया था? तो इसको वाटसन एवं क्रिक ने किया था। ओके, इसी के लिए इनको नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, न्यूक्लियस यानी कि नाभिक की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो नाभिक को खोजा था रॉबर्ट ब्राउन ने।
अगला क्वेश्चन है, कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती है किसके द्वारा? तो जो भी कोशिका होती है उसका जो केंद्रक होता है उसी के द्वारा सारी क्रियात्मक गतिविधियां संपन्न होती है। तो एक कोशिका जो संचालित होती है वो होती है केंद्रक के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? तो ये वाल्डेयर ने किया था। अगला क्वेश्चन है, अंतःप्रद्रव्यी जालिका यानी कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की खोज किसने करी थी? तो ये करी थी पोर्टन नाम के वैज्ञानिक ने। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की जो खोज है वो नॉल एवं रस्का ने की थी। ओके, अगला क्वेश्चन है, वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? तो एक जो वास्तविक केंद्रक यानी कि ट्रू न्यूक्लियस है वो जीवाणुओं में नहीं पाया जाता है। सर्वाधिक संख्या टू एन यानी कि ट्वाइस एन में गुणसूत्र किसमें पाए जाते हैं? तो ओफियोग्लोसस में सबसे ज्यादा जो है वो सर्वाधिक संख्या में गुणसूत्र पाए जाते हैं। अगला और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, कोशिका का जीवित अंश जीवद्रव्य कहलाता है, यह किससे बना होता है? तो फ्रेंड्स कोशिका का जो जीवद्रव्य होता है वो तीन चीजों से, कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य और अन्य कोशिकांश से मिलकर बनता है। यानी कि ये तीनों चीज मिलकर के जो है एक कोशिका का जीवित अंश कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, कोशिकी व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये एक्चुअली रिसर्च सेंटर है, ये है हैदराबाद में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? तो सबसे छोटी कोशिका होती है माइकोप्लाज्मा की। ओके, अगला क्वेश्चन है, कोशिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, कौन सा जो कथन वो सही नहीं है? तो ये एक्चुअली ऑप्शन नंबर डी है, सभी देह ऊतकों में एक ही प्रकार की कोशिकाएं विद्यमान है। ये ये जो कथन है ये गलत है। सभी देह ऊतकों में एक ही प्रकार की कोशिकाएं विद्यमान हो ये जरूरी नहीं है। बाकी जो ये ऑप्शन है, कोशिकाओं के आकार एवं अमाप विशिष्ट कार्य संबंधित होंगे, ये बात सही है। कुछ कोशिकाओं के बदलते आकार होते हैं, ये भी सही है। और प्रत्येक कोशिका में उत्पादन की अपनी क्षमता होती है, ये बात भी सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा क्वेश्चन नंबर 45, निम्नलिखित कोशिका अंगकों में कौन सा एक अर्धपारगम्य है? तो एक्चुअली जो कोशिका झिल्ली जो होती है ये अर्धपारगम्य की तरह कार्य करती है, ठीक है। और मैंने आपको ऊपर के क्वेश्चन बताया कि सेल वॉल जो होती है, कोशिका भित्ति जो होती है <coughs> वो एक पारगम्य की तरह भी कार्य करती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पोषकों में से कौन सा एक पौधों की कोशिका भित्ति का एक संरचनात्मक घटक है? तो ये एक्चुअली मैग्नीज है। तो पौधों की जो कोशिका भित्ति होती है उसमें मैग्नीज तत्व पाया जाता है और इसका संकेत होता है एम एन। अगला क्वेश्चन है, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ पाया जाता है? तो डीएनए जो तो डीएनए जो है एक्चुअली नाभिक में पाया जाता है, ओके, यानी कि केंद्रक में। इसके अलावा ये कहाँ मिलता है? तो इसके अलावा इसकी कुछ मात्रा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी पाई जाती है।
ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 47। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा कोशिका के बारे में। कोशिका कला वर्णात्मक पारगम्य होती है, क्यों? क्योंकि यह कुछ अणुओं के अंदर या बाहर की ओर संचालन को कोशिका में से होने देती है, जबकि अन्य अणुओं के संचालन को रोक देती है। इसलिए कोशिका कला जो है वो वर्णात्मक पारगम्य होती है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये थे 48 क्वेश्चन कोशिका के बारे में। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स करके बताइएगा, और इस पूरे वीडियो की Pdf file की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, जहां पर जाकर के आप Pdf file को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये कोशिका यानी कि सेल्स संबंधित, तो आप ये मान के चलिए कि इसमें से एक या दो क्वेश्चन जरूर एग्जाम में आएंगे। ठीक है, तो ये लूसेंट का पार्ट था, तो ये बहुविकल्पी प्रश्न है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा है बताइएगा कमेंट्स करके, और जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ओके, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।